नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम आपके लिए कुछ kitchen tips लेके आए हैं जो आपके बहुत ही काम में आने वाली kitchen tips है। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये टिप्स कैसी लगी। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप्स है नमकीन के पैकेट को लेके। तो मार्केट से जैसे ही हम नमकीन का पैकेट लाते हैं तो उसमें से हमें नमकीन निकालने के बाद में हमें उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो आज मैं आपको ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे नमकीन भी हमारी अच्छे से निकल जाएगी और नमकीन भी हमारी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो हमें इसे फोल्ड करके नहीं रखना है। तो इस टिप्स के लिए मैं यहाँ पे खाली बोतल का यूज करूँगी, पानी वाली या कोल्ड ड्रिंक वाली बोतल भी आपके पास हो आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बोतल के ऊपर का हिस्सा काट लिया है। देखिए इस तरीके से हमें बोतल का ऊपर का हिस्सा काट लेना है और बाद में हमें इसे पॉलीथीन में इसे डाल के इसको अच्छे से पैक कर देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसको अंदर की तरफ करके उसे अच्छे से फोल्ड करके इस पर हम रबड़ बैंड लगा देंगे। तो यहाँ पे नमकीन की पैकेट भी हमारा अच्छे से पैक हो जाएगा और उसमें नमकीन भी हम अच्छे से निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें इस पर रबड़ बैंड लगा के इसको अच्छे से पैक कर देना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारे पॉलीथीन पैक हो गई है। अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे तो इससे हमारी नमकीन बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और निकालने में भी बहुत आसानी रहेगी। तो आप इस तरीके से कोई भी पॉलीथीन हो आपके पास, चावल हो या दाल हो, उसमें भी आप ऐसे लगा के उसको रख सकते हो। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अगली टिप्स है हमारी यहाँ पे बोतल को, जिस बोतल का हमने ढक्कन काटा था उसे हमें फेंकना नहीं है। इस बोतल को भी हमें दो भागों में काट के इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बोतल को दो भागों में काट लिया है। जो इसका थोड़ा सा छोटे वाला पार्ट है उसको हम इस तरीके से बोतल में रखेंगे और इस पे हम डालेंगे जो हम बर्तन साफ करने के लिए स्पंज वगैरह रखते हैं वो, तो उसका पानी हमारा इसमें निकल जाएगा और उसमें बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसे रख देंगे जिससे इसका सारा पानी निकल जाएगा और ये बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी इनमें। अगली टिप्स है हमारी आलू को लेके। तो मार्केट में इस टाइम नए आलू आए हैं, उसमें ऊपर छिलका इसका बहुत ही पतला होता है। तो इसे हमें कैसे साफ़ करना है इसकी हमें बहुत ही आसान सी टिप बताऊंगी आपको। तो इसे साफ़ करने के लिए यहाँ पे हम जो हमारे पास ये वाला स्टील वाला जूना जो आता है, हम बर्तन वगैरह साफ़ करते हैं, स्क्रब आता है, उससे हमें इसे साफ़ करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इस पर रब करेंगे तो इस पे से पूरा छिलका अच्छे से उतर जाएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से इस पे से छिलका उतर गया है। इस तरीके से हमें सारे आलूओं के छिलके उतार लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए आलूओं को मैंने अच्छे से छिलके उतार लिए हैं और आलू हमारे कितने अच्छे से साफ़ हो गए हैं। तो है ना बहुत ही कमाल की टिप्स, इससे हमारा आलू बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। अगली टिप्स है हमारी प्याज को लेके। जब भी हम प्याज काटते हैं तो हमारी आंखों में से पानी आने लग जाता है और आंखों में जलन होने लग जाती है। तो आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे ना तो हमारी आंखों में से पानी आएगा, ना हमारी आंखों में जलन होगी। और आप चाहे जितने प्याज यहाँ पे काट सकते हो बहुत ही आसानी से और बहुत ही आराम से। तो यहाँ पे हमारी आंखों में ना जलन हो ना आंखों में से पानी आए, तो इसके लिए हमें यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा तरीका बताऊंगी। तो यहाँ पे हमें एक नींबू का यूज करेंगे। तो नींबू को हमें यहाँ पे दो टुकड़ों में काट लिया है। तो एक टुकड़े को हमें यहाँ पे जिस चाकू से हम प्याज काटेंगे थोड़ा सा हमें उस पर लगा लेना है और प्लेट में हमें थोड़ा सा नींबू अच्छे से लगा लेंगे। अब आप यहाँ पे चाहे जितने प्याज काट सकते हो, बिल्कुल भी आंखों में जलन नहीं होगी और प्याज भी हमारे अच्छे से कट जाएंगे। तो है ना कमाल की टिप्स। आप जब भी प्याज काटे तो इस टिप्स को आप ज़रूर फॉलो करें, बहुत ही काम में आने वाली ये टिप्स हैं, जिससे हमारा काम भी आसान हो जाएगा और हमें प्याज छीलने में कोई परेशानी भी नहीं होगी। तो आपको ये टिप्स अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये टिप्स कैसी लगी। अगली टिप्स है यहाँ पे हमारे हरे मटर को लेकर। मार्केट में काफ़ी मटर आ रहे हैं ताज़ा ताज़ा, तो हम काफ़ी मात्रा में मटर ले आते हैं और उसे हमें छीलने में बहुत ही परेशानी होती है। तो आज मैं आपको यहाँ पे तीन से चार तरीके बताऊंगी जिससे आप मटर बहुत ही आसानी से छील सकते हो और इसमें आपको कोई परेशानी भी नहीं होगी। तो यहाँ पे हमारा पहला तरीका है मटर को छीलने का। तो यहाँ पे हमें मटर को इस तरीके से लेना है और दोनों साइड से पकड़ के हमें हल्का सा इसे घुमा देंगे, जिससे हमारा मटर अच्छे से छिल जाएगा। तो आप खुद देख सकते हो कितने अच्छे से मटर हमारे छिल गए हैं और दाने भी कितने अच्छे से निकल रहे हैं। तो दूसरा तरीका है यहाँ पे हमें मटर छीलने का। तो यहाँ पे हमें मटर की फली को इस तरीके से लेंगे और इसका जो पीछे का हिस्सा है उसको यहाँ पे हमें अंगूठे से इस तरीके से तोड़ेंगे और उसको पूरा अच्छे से छील देंगे। तो यहाँ पे हमें इस तरीके से इसका पूरा छिलका अच्छे से उतार लेंगे। तो इस तरीके से भी मटर हमारा अच्छे से छिल जाएंगे।
और तीसरा तरीका है यहाँ पे हमारे मटर को देखिए इस तरीके से हमें पकड़ना है और इसको हमें ऐसे घुमाएंगे, देखिए इस तरीके से, तो ऐसे भी हमारे मटर अच्छे से छिल जाएंगे। बहुत ही कम टाइम लगेगा छीलने में। जो भी आपको यहाँ पे तरीका अच्छा लगे मटर छीलने का, आप उससे मटर छील सकते हो। तो यहाँ पे आप चाकू से भी इसे अच्छे से छील सकते हो। देखिए इस तरीके से हमें इसको काट के इसका ऊपर का जो परत है उसको हमें निकाल देंगे और इसे हमें इस तरीके से खोल के सारे दाने अच्छे से निकाल लेंगे। तो मटर छीलने के तो बहुत सारे तरीके हैं, आप जो भी तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप मटर छील के तैयार कर सकते हो। मार्केट में काफ़ी ताज़ा ताज़ा मटर आ रहे हैं, तो आप दो से तीन किलो मटर लाके छील के उन्हें स्टोर करके भी रख सकते हो। बहुत ही कम टाइम में हमारे मटर छील के तैयार हो जाएंगे। तो मटर छीलने के लिए यहाँ पे हमें ना इसे पानी में डालना पड़ेगा, ना हमें इसे अच्छे से मिक्सी में घुमाना पड़ेगा। तो बहुत ही आसान है मटर छीलना, आप बहुत ही आसानी से मटर छील के स्टोर करके रख सकते हो। अगर आपको मटर छीलने की ये ट्रिक्स अच्छी लगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये ट्रिक्स कैसी लगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।